पिता की मौत के बाद devendra fadnavis ने सियासत में किस्मत आजमाने का फैसला किया था। इरादा था पिता की सियासी विरासत को संभालना। इसमें पहली कामयाबी 1997 मिली जब वो नागपुर के मेयर बने। लेकिन यहीं से जो सियासी कामयाबियों का सिलसिला शुरू हुआ तो वो राजनीति में नई महत्वाकांक्षाओं को जन्म दे गया।
एक दिन अखंड भारत बनाएंगे।
दुआ करो कि सलामत रहे हिम्मत, यह एक चिराग कई आंधियों पे भारी।
सियासत में जो उम्र नौसिखिए और नौजवानी की मानी जाती है, उस उम्र में devendra fadnavis से आज से 10 साल पहले महाराष्ट्र bjp की आस और उम्मीद जुड़ गई थी।
मी देवेंद्र गंगाधरराव फडणवीस ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन।
10 साल पहले केंद्र में मोदी की सरकार ही नहीं बनी थी, बल्कि महाराष्ट्र में devendra fadnavis का सितारा भी चमका था। ये कहा जाने लगा था कि केंद्र में नरेंद्र, महाराष्ट्र में देवेंद्र।
जरूर निभा पाएंगे। देखिए, उम्र मायने नहीं रखती, एक्सपीरियंस भी मायने नहीं रखता।
रखता है ना?
नहीं नहीं साहब, मायने रखता है जज्बा, मायने रखता है आपके अंतर्मन की ताकत और मायने रखता है आपका फोकस। जनता के लिए काम करने की अगर इच्छा हो तो कोई चीज आड़े नहीं आती। मेरे आड़े कोई चीज नहीं आएगी, मैं करके दिखाऊंगा।
54 साल के devendra fadnavis राजनीति में तो 20 साल की उम्र से हैं, लेकिन सत्ता की सियासत को वो कैसे संभालते हैं, इस पर सबकी नजरें टिकी हुई थीं। जब पहली बार उन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया था। उन्हें करीब से जानने वाले तो कहते हैं सत्ता का अनुभव भले ही उनके लिए नया था, लेकिन वो संघ की पाठशाला से तपकर और bjp के संगठन का अनुभव कमाकर परिपक्व काफी पहले हो चुके थे।
महाराष्ट्र में फडणवीस से पहले bjp के किसी नेता ने 5 साल का कार्यकाल पूरा नहीं किया था। नागपुर के मेयर की कुर्सी से मुख्यमंत्री पद तक पहुंचने में उन्हें 22 साल लगे। 2014 में पहली बार मुख्यमंत्री का कार्यकाल पूरा करने के बाद 2019 में भी दूसरी बार मुख्यमंत्री बनने का उनका रास्ता लगभग साफ ही था कि शिवसेना में उद्धव ठाकरे ने मुख्यमंत्री पद पर दावेदारी ठोककर रास्ता रोक दिया।
जय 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 भवानी, जय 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 भवानी। देवेंद्र गंगाधरराव फडणवीस।
एनसीपी नेता अजीत पवार के साथ आनन फानन में उन्होंने 2 दिन वाली सरकार तो बनाई, लेकिन उस सरकार के गिरने के बाद उनकी बहुत किरकिरी हुई। devendra fadnavis ने उस वक्त तो अपमान का घूंट पी लिया था।
लोगों ने bjp और शिवसेना को अलग वोट नहीं दिया था, लोगों ने अलायंस को वोट दिया था। मोदी जी के नेतृत्व में हम लोग लोगों के सामने गए थे। शिवसेना के नेता हो, bjp के नेता हो, हमने सबने मिलकर ये चुनाव लड़ा था। निश्चित रूप से हमको भी मानसिक दुख हुआ, प्रताड़ना हुई। सवाल जहर का नहीं था, सवाल जहर का नहीं था, वो तो मैं पी गया। तकलीफ लोगों को तब हुई जब पीकर भी मैं जी गया।
2.5 साल बाद फिर मौका मिला जब शिवसेना में बगावत हुई। bjp ने इस बात को कभी स्वीकार नहीं किया कि शिवसेना में बगावत के पीछे bjp का हाथ है, लेकिन ये चर्चा हर तरफ हो रही थी कि शिवसेना में बगावत और नई सरकार के गठन की कहानी devendra fadnavis लिख रहे हैं। कुछ दिनों के बाद ये तय हो गया था कि एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री का पद संभालेंगे। जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस में devendra fadnavis ने उनके नाम की घोषणा की, ये समझना मुश्किल नहीं था कि नई सरकार के कर्ता धर्ता कौन थे।
एकनाथ शिंदे साहेब यांना भारतीय जनता पार्टी समर्थन देईल आणि श्री एकनाथ शिंदे हे मुख्यमंत्री होतील।
bjp ने निर्णय लिया है कि एकनाथ शिंदे को bjp समर्थन देगी।
शिंदे की सरकार में जब उन्हें डिप्टी सीएम बनाया गया तो उन पर खूब टीका टिप्पणी भी हुई, लेकिन फडणवीस ने ये दौर भी झेला इस भरोसे के साथ कि एक दिन उनकी वापसी जरूर होगी।
मेरा पानी उतरता देख मेरे किनारे पर घर मत बसा लेना, मेरा पानी उतरता देख मेरे किनारे पर घर मत बसा लेना, मैं समंदर हूं, लौट कर वापस आऊंगा।
फडणवीस की इस कसम का विरोधियों ने खूब मजाक उड़ाया था, लेकिन फडणवीस अपने इरादे पर डटे रहे। एकनाथ शिंदे की बगावत से लेकर अजीत पवार की शपथ तक फडणवीस पर्दे के पीछे अपना काम कर रहे थे। ये फडणवीस का पॉलिटिकल मैनेजमेंट ही था कि शरद पवार और उद्धव ठाकरे जैसे दिग्गजों के होते हुए भी शिंदे सरकार पर आंच नहीं आई।
हमने सत्ता का परिवर्तन किया है तो कोई कुर्सी चाहिए इसलिए नहीं किया। महाराष्ट्र के जो हालात थे, जो 2-2.5 साल में महाराष्ट्र में जिस प्रकार की घटनाएं हुई, उन सारी घटनाओं के मद्देनजर हम लोगों ने यह परिवर्तन किया था। और इसलिए मैं ये नहीं चाहता था कि कोई ये कहे कि केवल सत्ता के लिए परिवर्तन हुआ है, ग्रिड के लिए हुआ है। और इसलिए मैंने एक बड़ा कॉन्शियस निर्णय उस समय लिया था कि मैं सत्ता के बाहर रहूंगा। लेकिन जब मेरे नेताओं ने मुझसे बात करके मुझे कहा कि पार्टी के महाराष्ट्र के आप नेता हो, ये सरकार हमको चलानी है और इस सरकार को चलाने में आपके अनुभव की आवश्यकता है, इसलिए हमको ये लगता है कि आपने जाना चाहिए। और एक बात हमारे नेताओं ने जो कही, आज जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूं तो बात मुझे सही भी लगती है।
महाराष्ट्र में महायुति के दलों से सीटों के बंटवारे से लेकर चुनावी रैलियों के मोर्चे पर फडणवीस बड़े फैसले ले रहे थे, वो भी ऐसे समय में जब लोकसभा चुनाव में झटके के बाद पार्टी कार्यकर्ताओं का जज्बा ठंडा पड़ने लगा था, जबकि महाअघाड़ी खेमे का कॉन्फिडेंस हाई था, लेकिन 5 महीने में ही फडणवीस ने पासा पलट दिया। फडणवीस ने सिर्फ 5 महीने में ही महाविकास अघाड़ी के सारे समीकरण को बिगाड़ कर रख दिया। महाविकास अघाड़ी जिन मुद्दों को जीत की गारंटी समझ रही थी, वो उल्टे पड़ गए। चुनाव के दौरान मराठा आरक्षण का मुद्दा गर्म था। संविधान बदलने की बात पर राजनीति हो रही थी। लोकसभा चुनाव के दौरान मराठा दलित वोट का बड़ा हिस्सा महाअघाड़ी के पक्ष में चला गया था। ऐसे वोटरों को फिर से महायुति के पक्ष में लाने की बड़ी चुनौती थी।
मैं तुम्हाला आज सांगतो, तुम्हारा बाल भी बाका नहीं होने दूंगा। हिम्मत के
devendra fadnavis ने जातियों को एकजुट करने के लिए एक है तो सेफ है का सहारा लिया और उन योजनाओं को जमीन पर उतारा जिनका सीधा फायदा महिलाओं को और किसानों को हो रहा था।
एक रहेंगे, एक रहेंगे, एक रहेंगे।
नागपुर में जब राजनीति की पहली सीढ़ी देवेंद्र ने चढ़ी थी और उसके बाद जिस तरह का अनुभव हासिल किया था वो अब काम आ रहा था। 1992 में कॉरपोरेटर बनने के बाद देवेंद्र शहर की बुनियादी सुविधाओं को सुधारने की दिशा में सक्रिय हुए। इसी सक्रियता की वजह से वो 1997 में दोबारा कॉरपोरेटर चुने गए। इसी साल आखिर में वो नागपुर के मेयर भी चुन लिए गए। मेयर के रूप में नागपुर के कायाकल्प का सेहरा devendra fadnavis के सिर बांधा जाता है। इसकी वजह से न सिर्फ संघ और bjp में उनका कद बढ़ा, बल्कि नागपुर की जनता ने भी उन्हें 6 बार लगातार विधायक बनाकर भेजा। बढ़ती सियासी दिलचस्पियों के बीच devendra fadnavis को एक बड़ा झटका तब लगा जिस पिता के साय में सियासत की महत्वाकांक्षाएं परवान चढ़ रही थीं, उनका 1987 में निधन हो गया। देवेंद्र के लिए ये एक ऐसा सदमा था जिससे उबरने के लिए बस एक ही रास्ता था, सियासत। अपने छोटे बेटे को लेकर शायद गंगाधर राव फडणवीस की ख्वाहिश भी यही थी कि उनका बेटा महाराष्ट्र में bjp के लिए ऐसी जमीन तैयार करे जिस पर कमल खिल सके। पिता की मौत के बाद devendra fadnavis ने उनकी छोड़ी विरासत संभालने का फैसला किया था। devendra fadnavis का वो फैसला निर्णायक था। इस पर वो इतने अडिग थे कि उनके बड़े भाई ने भी उसे बदलना मुनासिब नहीं समझा। परंपरा के तौर पर पिता की सियासी विरासत संभालने की जिम्मेदारी बड़े भाई आशीष की थी, लेकिन छोटे भाई की सियासी समझ और कुछ कर गुजरने का जज्बा देखकर भाई पीछे हट गए। धीरे धीरे देवेंद्र राजनीति के मास्टर होते चले गए। पहले कॉलेज में अध्यक्ष, फिर bjp का युवा मंच मिल गया, फिर नगर निगम में मेयर और फिर महाराष्ट्र के सीएम। ये कामयाबी devendra fadnavis की नेतृत्व क्षमता की कहानी कहती है।
devendra fadnavis BJP से 6 बार विधायक रह चुके हैं। सियासी तौर पर यही उनका अनुभव है। प्रशासनिक काम उन्होंने सिर्फ नागपुर का मेयर रहते किया है, मगर उन्हें करीब से जानने वाले उनकी नेतृत्व क्षमता की दाद देते हैं। फडणवीस राज्य की राजनीति में अजात शत्रु की तरह है, उनका कोई दुश्मन नहीं। एनसीपी से भी दोस्ती, शिवसेना से भी याराना।
सियासत से लेकर जिंदगी की राहों पर अपने धुन के पक्के रहे हैं devendra fadnavis। फिर भी इस बात से बेपरवाह कि उन्हें लेकर सुर्खियां कितनी बन रही हैं। नागपुर के मेयर से लेकर 6 बार एमएलए बनने तक devendra fadnavis कई वजहों से सराहे गए। 2003 में कॉमनवेल्थ एसोसिएशन की तरफ से सर्वश्रेष्ठ विधायक का सम्मान मिला। फिर भी सियासत से लेकर निजी जिंदगी में वो लो प्रोफाइल ही रहे।
सर्वोच्च पद पर जाने के बाद भी जो व्यक्ति केवल नेता के रूप में नहीं, हमारे एक आदमी के रूप में, हमारे दोस्त के रूप में आज भी जमीन से जुड़ा हुआ है, इसलिए हमारे को हमारे दोस्त पे बहुत ज़्यादा अभिमान, बहुत ज़्यादा गर्व है।
इतने लो प्रोफाइल कि महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री मनोनीत होने से पहले बहुत कम ही लोग जानते थे devendra fadnavis को। मगर जो जानते हैं वो मानते हैं निजी और सार्वजनिक जीवन में कैसे हैं devendra fadnavis।
काम वाम निपटा के रात के समय वो टाइम देते हैं हमको, तो उस वक्त हम हमारे दोस्त से मिल रहे होते हैं। वो उस वक्त का टाइम हमारे को, वैसे भी हमारे को कभी सीएम या डेप्यूटी सीएम से मिल रहे ऐसा उन्होंने महसूस नहीं होने दिया, पर रात को जब दोस्तों की महफिल जमती है तब तो बिल्कुल ही नहीं लगता। तब हमको ये बार बार वो आश्वस्त करते रहते कि आप देवेंद्र से मिलिए।
दोस्तों की नजर में देवेंद्र इसी इमेज की बदौलत संघ में सर्वप्रिय थे, तो आज नरेंद्र मोदी का भरोसा बने हैं। साफ सुथरे सियासी सफर की बदौलत उन्हें महाराष्ट्र में ये मुकाम मिला है। दोस्तों के साथ साथ घर परिवार में भी आज खुशी इसी बात को लेकर ज्यादा है।
आज का दिन इतना महत्वपूर्ण है ही, एक माँ के लिए इतना बड़ा अपना लड़का है, इतना पूरे महाराष्ट्र का नेता बन गया, बहुत बड़ा नेता, तो खुशी तो होने ही वाली है ना।
किस तरीके की मेहनत देवेंद्र जी ने की थी?
अरे वाह, मैंने बताया ना 24/7 उसकी मेहनत चल रही थी। कुछ भी नहीं, खाने की तरफ ध्यान नहीं, सोने की तरफ ध्यान नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ प्रचार, सिर्फ प्रचार और प्रचार और प्रचार, बस।
मुझे बहुत खुशी हो रही है जो मेहनत है देवेंद्र जी की, कार्यकर्ताओं की, पार्टी की, भाजपा की, महायुति की, ये रंग लाई है और रंग किस तरीके से लाई है आप देख रहे हैं।
मां की तो खुशी का ठिकाना नहीं कि उनका बाल विद्रोही बेटा अपने मन चाहे मुकाम पर जा पहुंचा है।
बचपन से ही devendra fadnavis उसूलों के पक्के थे।
मैं पहली क्लास में था और मेरे पिताजी को इमरजेंसी में इंदिरा जी ने 2 साल जेल में रखा। तो 5 साल का जो बच्चा होता है ना, उसको तो यही पता था कि अपने पिता को जेल में डालने वाली इंदिरा जी है। इसलिए मैंने घर आकर मेरी माँ को कहा कि मेरे पिताजी को जिस इंदिरा जी ने जेल में डाला उसके नाम के स्कूल में नहीं जाऊंगा, मेरा स्कूल बदल दीजिए। तो मैं दूसरे स्कूल में चला गया।
इसी तेवर के साथ देवेंद्र सियासत की दुनिया में आए और पहचान भी बनाई। यूं ही नहीं, नरेंद्र मोदी के फेवरेट बन गए। devendra fadnavis की कई कहानियां उनकी पत्नी अमृता फडणवीस भी सुनाती हैं, लेकिन उससे भी ज्यादा खूबसूरत है दोनों के मिलने की कहानी। अमृता और देवेंद्र ने पहली मुलाकात में ही एक दूसरे से शादी का इरादा कर लिया था। तब देवेंद्र दूसरी बार विधायक बने थे। अमृता से उनकी मुलाकात उनके एक पुराने कॉमन दोस्त के घर पर हुई थी। तकरीबन 1 घंटे की मुलाकात के बाद ही दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे थे।
देवेंद्र के एक बहुत अच्छे फ्रेंड है शैलेश, उनके यहाँ पे उनके घर पे हम दोनों मिले और इनफैक्ट मिलने जाते टाइम और मिलते समय तक मुझे इतना टेंशन था, अलग अलग अजीब से नेगेटिव कॉबवेब्स थे रिगार्डिंग पॉलिटिशियन जो जनरल काफ़ी जनता को रहा करते थे उस वक्त भी। तो बट मिलने के बाद मुझे बहुत अच्छे लगे वो, डाउन टू अर्थ। बट हमने डिसाइड उस वक्त नहीं किया कि शादी करनी है कि नहीं। उसके बाद हम 2-3 बार और मिले, फिर फाइनली हम दोनों ने डिसाइड किया कि वील गेट मैरिड।
अमृता और देवेंद्र की शादी जब तय हुई थी तब मेहमानों की लिस्ट सिर्फ 5,600 लोगों तक सीमित थी, लेकिन इस शादी में 20,000 लोगों की भीड़ जुट गई थी। तब अमृता के माता पिता को ये एहसास हुआ कि उनके दामाद को चाहने वालों की संख्या बहुत बड़ी है। अमृता एक्सिस बैंक में वाइस प्रेसिडेंट हैं, एक शास्त्रीय गायिका हैं, सोशल वर्कर हैं, सोशल मीडिया पर एक्टिव रहती हैं, यूट्यूब पर कई म्यूजिक एल्बम और शॉर्ट्स हैं और यही शॉर्ट्स कई बार विवादों की वजह बन गए हैं। लेकिन अमृता फडणवीस ने हर मौके पर ट्रोल करने वालों को जवाब दिया।
जैसी पहले थी वैसे अभी हूँ। जो भी मैं करती हूँ बहुत दिल से करती हूँ, बहुत पैशनेटली करती हूँ, चाहे वो मेरा बैंकिंग हो, चाहे कोई भी सोशल सामाजिक कार्य हो या इवन गाना हो, मुझे सब कुछ बहुत पसंद है और दिल से करती हूँ। और I think so RSS, BJP, they are all very progressive, तो they do appreciate.
devendra fadnavis का सितारा चमक रहा है। उनकी कहानी कर्तव्य पथ पर जो मिला ये भी सही वो भी सही के सिद्धांत पर चलते हुए कई मील के पत्थर पार कर चुकी है। उनकी कहानी हार न मानने वाले नेता की भी है और हार कर जीतने वाले बाजीगर की भी।